अगर आप लॉंग ट्रिप करना जाते हैं तो ये बाइक आपको वाल जुरूर राइड कर सकें तो मेरी टॉप 10 लिस्ट क्या है वो मैं आपका शेयर करता हूं दूसर दसफे नंबर पर आता है वो है बजाज अवेंजर 220 मॉडल जो की शॉट हीट बीपल्स और वोमन राइडर्स के लिए बहुत ही अच्छा मॉडल अगर इसके पावर के बात करें तो 220 CC का इंजन आता है जो 19PHP के पावर प्रोड्यूस करता है 40 KMPL का इसका माइलेज होता है जो की 40 लेटर के टैंक्स आपको मिलती है और इसका जो वेट है वो ही बहुत हलका होता है 155 kg की गाड़ी होती है जिसके आप इजली इसको कंट्रोल करते है ABS models पर totally available है इसका जो on-road price है वो 1,25,000 के आसपास आपको अपने sitting में मिल जाएगा sitting height जो इसकी 725 mm की होती है जिससे की small height people या फिर जो women short height होती है उनके लिए बहुत यह comfortable होता है अब भी बहुत लोग इसको यूश करते है जो इसका model है जो उसका controlling है वो बहुत ही अच्छा grip अनता है अच्छा gripping देता है suspension भी इबन फ्रेंट बहुत ही अच्छा बहुत करता है and power जो produce कर रहा है वो 18.1 bhp का power produce करता है 28cc का engine है 154 kg की गाड़ी है sitting height थोड़ा सा लंबा लंबे लोगों के लिए सही है short लोगों के लिए मैं recommend बिलकुल नहीं करूंगा because इसकी sitting height 823 mm का है मतलब 40 km पिल अगर और नॉर्मन पर कहा जा रहा है तो हिली रेस में वही आप मानके चलिए 32 मैं 30 की आसा maximum मिल सकता तो on-road price जो एसका 1.25 lakhs का है fuel and carburetor दोनों model मिलता है थोड़ा बहुती change है variation में तो इसलिए मैंने इस model को रखा हुआ है 9 number पे दोस्तो 8 number पे है yama fz25 and yama का जानाम आता है वहाँ पर performance, stress, build quality इन सब चीजों के बारे आती है तो दोस्तों यह जो power produce करता है 20.3 bhp का है 39 kmpl के असपस average company claim करती है वाट जो actual average है वो 35-36 के असपस ही मिलता है weight for a light है 148 kg की गाड़ी पढ़ जाती है जो इसका on-road price है 1.55 lakhs के असपस में आपको dual channel ablis के साथ मिल जाता है average अच्छा है tank capacity थोड़ी छोटी की गई है यह 13 liters की यह tank size के साब से का चोटा लगता है जो इस गाड़ी को बहुत ही जादा अच्छा करते हैं इसका जो sitting height है वो 5.6-5.7 के लिए सही है मतलब जो sitting height है वो 7.95 mm का है तो उससे नीचे अगर कैसे का height है तो थोड़ा controlling में थोड़ा problem होता है KTM Duke 200 plus model जितने भी है 253, 90 model यह सभी model जो होते हैं बहुत ज्यादा यूज के आते हैं टूरिंग ट्रिपिंग पर ले ले लगता को आपको आपको बहुत जादेखने को मिलेंगे वो थोड़ा सा कम मिला दा 10 लिटर के आसपास का वो टांग मिलता है मालेज भी अच्छी नहीं है जो 200 cc है वो 35 kmpl का उस कंपनी क्लेम करती है बढ़ 32 के आसपास average देती है actual में वही 390 जो है आपको 24-25 के आसपास ही आपको अभी प्राइजिंग के बाद मात कुरूं ऑन रोड़ प्राइस के बारे में तो जो 200 cc है वो आपको पड़ती है 190 के आसपास में जो 390 है वाव पड़ती है 3 लाक के आसपास में तो अब देखते हैं कि प्राइस वेरेशन बहुत जादा है बट यह टूरिंग ट्रिपिंग के लिए 7 नंबर पे परफेक्ट प्लेज है इसका तो जो 6 नंबर पे है बैनली इंपीरियल 400 मॉडल एंड यह एक्चल में डिजर्व करता है यह न्यू मॉडल है बट फुली लोड़ेड एंड फीचर्ड मॉडल है इसको जो पावर है जो सीसी है इंजन है वो 374 cc का है और 20.7 बहु पावर प् 205 kg की 205 kg की यह गाड़ी है अगर इसके अन रोड प्राइज की बात की जाए तो 2.10 तो 2.15 लैक का सपस जो नया प्राइज अप्डेटेट प्राइज आया हुआ है 2020 का वो प्राइज हो चुका है एंड मॉल्टिपल कलर उप्शन में मिल रहा है कलर तो ठीक है बट जो एक् साइज है और 12 का है सिटिंग साइज जो है that is 780 एंड ग्राउंट लेस अच्छा है प्री बोलुगा के लेलत दाग साइट में थोड़ा सा प्रॉलम होसता है विकोस यह सब चीजें प्रो एंड कॉंस करते हैं सर्विस न्यू मॉडल है इसके मेकानिक्स यह सब चीजों के व सिटिंगाइड बट जो लंबे लोग है उनके लिए प्रोडम आता है अगर पावर की बात की चाहें 293cc का इंजिन है 27bhp का पावर पर डूस करता है जो एवरेज जो कंपनी बोल रही है वो that is 37.5 kmpl बट जो एक्चल आता है वो 32-34 के असपास ही इसका मैलेज आ रहा है और गाड़ी नॉर्मल वेट है मतलब ना हैवी है ना लाइट है 170g के असपास की इसका है और जो डूल चैनले लेज आता है 1.90 लैक्स के असपास में रेट आ रहा है और सिटिंग हाइड अगें जो मैंने बताएगे के अंपरेबल है जो आपको 165 mm का मिलता है बच्जो जो जि जो आपको liquid cool engine मिल रहा है वो भी अच्छा है बट build quality को लेके अभी भी बहुत सारे question and finger pointing इस model के अपर हो रहे हैं इसलिए ये model जो है वो 5th नंबर पे है तो इस तो 4th नंबर पे है रोयले फील के classic 350 and find it CC model और ये दोनों model सबसे जादा use के जाने वाले model है जो की use के जाते हैं लगता टूरिंग और ट्रिपिंग पे ये purpose bike है इस model का आपको service center हर एक cities में आपको मिली जाएगा mechanic जो है local mechanic भी इसको इसलिए सबसे चाहदा use भी किया जाता है और आपको इसलिए इसका जो प्राइस रेंटल प्राइस भी है वो 1000 पीस 1100 पीस में आपको easily मिल जाती है and powerful bike है थोड़े से pro and cons के वाएस से ही पीचे आता है high altitude पे थोड़ा से इसका जो performance है वो down हो जाता है due to oxygen level इसका तुनिंग है करने पड़ती है अगर पारवार की बात की बात की बात की बात कर रहे हैं तो 190 से स्टार होता है और 2.5 लैक्स तक ये model की जो rates है वो vary करते है sitting height 800 एम की होती है जो fuel carrying capacity है वो आती है इसके अंदर 13.5 की है जो mileage कर जाती है हिली areas में अगर बात करूं तो 30 प्लस तो आपको easily मिली जाता है आप normally ride करो और अच्छे tuning के साथ करते है और आपके riding simple है तो आपको अच्छे average मिली जाती है और भी बहुत सारी चीजे हैं जो इसके अंदर एचसे आपको इसमें बहुत सारी एसे जरी मिल जाती है जो cheap price में सस्ते प्राइज में आपको मिल जाती है जो टूरिंग के लिए बहुत अपर इसी लिए यह जो है पोर्थ नंबर पे है तो तो तीसरे नंबर पे आता है बहुत है रही है और बहुत ही ज्यादा अच्छा लोहों का रिस्पॉंस भी आ रहा है अगर पावर की बात कि जाए तो 370 3C का इसके इंदर इंजन आता है जो 39.4 बहुत करता है गाड़ी है मातब मेडियन है जिसको बोल सकते है माइलेज एक्चल में कम है 30 30 के आसपास जो 5.8 है वह एजिली इस काड़ी को राइड कर सकते हैं पिकप प्रफॉर्मेंस फीचर्स ये सारे वर्ट्स जो है इस मॉडल को डेडिकेट किया आते हैं बट फिर भी अभी भी थोड़ी चीजे है जो इसमें इंपूर्मेंट होनी चाहिए इसी वजह से मैंने इस मॉडल को र इसमेंट ये वह हों राइड को और इसके राइडर्स दिन बठते जा रहे हैं बिकाउज ओफ 3 लाइक के अंदर में पहला ये मॉडल है जो पैलिक्टों इंजिन और इतना रिफाइन एंजिन जो है वह राइडर्स को दे रहा है लेले टाक के रूट पे बैस्ट प्रफॉर 48cc का इसका एंजन है जो 47bhp का पावर बीडूस करता है 202 kg का वेट है वेट होड़ा है और प्राइस के अगर बात की जाए तो थ्री लैक्स का मॉडल जो है वो स्टार्ट हो जाता है और इसमें तीन वेरेंट्स आते हैं वो दस बारा जार के गाप में आपको मिल जाते हैं अ तो आई डिजली कर लेंगे शॉट में थोड़ा सा कमफर्ट प्रॉलम हो रहा है और अगर बात की जाए तो टैंक जो है वो 13.7 लीटर का है जो कि बहुत कम है इसके ज्यादा होना चाहिए था क्योंकि इस परपस से गाड़ी बनाएगे टूरिंग ट्रिपिंग के तो इसके रॉयल इंफील के हिमालेड मॉडल एंड यह बहुत ज़्यादा पसंद के जाने वाला मॉडल है जो लेलदा ट्रिप पे टूरिंग पे यूज के जाता है और यह परपस्ट पाएग है एक्चल में यह टूरिंग ट्रिपिंग एंड इसके जो एसदरीज होते हैं वो भी इस सारी चीज़े जो नए मॉडल है उसमें सलुशन प्रोइड कर दिया गया है रॉयल इंफील के तरफ से एंड यह मॉडल जो है सस्ता अच्छा और टिकाव टाब का मॉडल है जो आपको लेलदा ट्रिप के लिए हैल्प करेगा और इसके पावर की बात किया है तो 4116 का का है एंड जो टैंक कैपिसिटी है पंदरा लीटर के आसपास क्या मिलती है एंड एवरेज इस गुड आपको नॉमल जो एवरेज है वो 30 के आसपास यह अराम से दे देता है जो 411cc का इंजिन है वो आपको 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 नॉमली देखे जो बागी गाडियों में देखने यह परपस बाएगा आप इसमें जो गाड्स देखेंगे जो इसमें एस सरी की जगा देखेंगे वो सारी चीजें इसको एक्स्प्रेंट करती है कि यह मॉडल लद्दाक हिमालेन टूरिंग ट्रिपिंग के लिए ही बना हुआ है तो दोस्तों आप सारी डिडिल आपको क्ले मुझे हेल्प कर सकें दोस्तों ख्याल रखें ध्यान रखें और देख तेरी गुरुजीत व्लोग ऐसी बहुत सारी इंफर्म विवाब के लिए आते रहेंगे बाए क्या हुआ है